हेई, वेलकाम बेक टो अवर चैनेल दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात काने वाले हाउ टू रिसेट सावमी डिवाइस यानि कि इस फोन को पूरी तरह से रिसेट कैसे करें मॉबाइल को रिसेट मारने से पहले मैं आपको बात दू कि इस फोन में जितने सरे फोटोस, वीडियो, जीमेल अकाउंट, इंपोर्टेंट डिटे वागरा मुझूद है मॉबाइल को रिसेट काने से पहले उन सरे डिटा का बैक अप ले लीजिए क्योंकि रिसेट करने के बाद सरे डिटा पार मने लीडि डिलिट हो जाएगा तो इस मॉबाइल को रिसेट करने के लिए सबसे पहले आपको फोन के सेडिंग्स में जाना होगा नेक्स्ट एबाउट फोन में जाना है उसके बाद स्क्रॉल करके नीचे आना है यहां पर आपको दो ओप्सन दिखाई देगा Backup and Restore और Factory Reset Backup and Restore पर क्लिक करके SMS, Contact, Call History, System App और 3rd party Apps का Backup ले सकते हैं उसके बाद बैक आईए Next, Second Option Factory Reset में जाना है Factory Reset के अंदर आपको कुछ इस तरह के इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा अपके फोन में जितने सरे एकाउंट, Contact, Photos, Videos, Apps, etc. सब कुछ डिलीड हो जाएगा तो इस सीच को अब ध्यान रखिए उसके बाद नीचे में Erase और Data पर क्लिक काना है इस पर क्लिक करते ही पॉप आवाएगा Backup Item Fast अगर आपने इस फोन पे कुछ बैक आप लिया है आपके फोन में MI Account Login था तो उसका भी Password डालना होगा Next OK कर देंगे उसके बाद आपको सोचित किया जाएगा कि आपके फोन से साड़ी डेटा Delete होने जा रहा है 10 सेकंड का टाइमर खतम होते ही Next दबना है आपसे दूबरा पूछ जाएगा कि आपने साबी डेटा का Backup लिया है यदि आपका उत्तर हाँ है तो OK पर क्लिक करें फिर आपका डिवाइस रिसेट होना सुरू हो जाएगा जब तक आपका डिवाइस पूरी तरह से रिसेट ना हो जाए तब तक आप इस फोन को चालू या बंद करने का कोशिस ना करें और हो सके तो 4000 के साथ मोबाइल कानेट करके रखिए तो दूस्तो इस तरह से आप अपना फोन को रिसेट कर सकते हैं उम्मीद करते हो कि ए वीडियो आपके लिए बहुत हेलफूल था तो अमड़े वीडियो देने के लिए आपको बहुत बहुत सुक्रिया